हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi STUDY पे। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना बहुत इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए है। दोस्तों आज की वीडियो आप सभी के लिए जो ये वीडियो होने वाली है ये आपका थर्ड पार्ट होने वाला है। जी हाँ साथियों, थर्ड पार्ट होने वाला है किसका? अकबर का। हालांकि इसके पहले के दो पार्ट आ चुके हैं और ये आज का हो सकता है हमारा लास्ट पार्ट भी हो, लेकिन दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इन तीनों पार्टों को देख लिया तो निश्चित रूप से मैं कहता हूं कि अकबर से संबंधित अगर कोई भी क्वेश्चन आप सभी के सामने आता है तो कोई भी डाउट आपका नहीं रह जाएगा, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा, सारे क्वेश्चंस आपको इसमें मिल जाएंगे। और ये जो एक और पीडीएफ बची हुई है इसको भी मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। इसके पहले की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिल गई होगी, ठीक है। और जिन भी साथियों को अभी तक नहीं मिली है तो वो डाउनलोड कर सकते हैं HiFi STUDY 94 टेलीग्राम को ज्वाइन करके, और आराम से वो डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं, बचे हुए क्वेश्चन हमारे अकबर द्वारा अपनाई गई सुलह ए कुल यानी सार सार्वभौम शांति तथा भाईचारा की अवधारणा निम्नांकित में से किस पर आधारित थी? राजनीतिक उदारता, धार्मिक सहनशीलता, उदारवादी सांस्कृतिक दृष्टिकोण या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साइड चला जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीनों सही हो जाएंगे, राजनीतिक, धार्मिक और उदारवादी तीनों हो जाएंगे यहाँ पर हमारे राइट आंसर, इस वजह से हमारा ऑप्शन नंबर डी। आगे बात करते हैं प्रश्न की 105 नंबर दिया गया कि सुलह कुल का निम्न में से किसने वर्णन किया है? बदायूनी ने, फैजी ने, बख्शी निजामुद्दीन ने, उपरोक्त में से कोई नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी का, ये पूछा जाता है। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न 106 नंबर हो जाएगा कि निम्नलिखित निम्न में से किसने पंद्रह सौ उन्यासी के महजर को तैयार किया था? अब्दुल नबी ने, शेख मुबारक ने, अब्दुल फजल ने या फैजी ने? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, शेख मुबारक हमारा राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख भी सकते हो, ठीक है ना, आपको ये ज्वाइन करना पड़ेगा HiFi STUDY 94 ऐसा सर्च करना पड़ेगा आपको, सिर्फ और सिर्फ कितना डाल के सर्च करना पड़ेगा आपको, टेलीग्राम पे इतना सर्च करना पड़ेगा बस, HiFi STUDY 94 चैनल मिल जाएगा, उसको आप लोग ज्वाइन करके और आराम से आप पीडीएफ प्रोवाइड कर सकते हो बिल्कुल भी फ्री। चलिए बात करते हैं 107 नंबर प्रश्न की। पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में महजर ने अकबर को क्या प्रदान किया? धर्म पर प्रभुत्व, अमोघ अधिकार, विरोधी न्यायिक धारणाओं में किसी एक को चुनने का अधिकार या राजत्व का देवी अधिकार। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है आप सभी का। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, देख सकते हो ऑप्शन नंबर सी, विरोधी न्यायिक धारणा धारणाओं में किसी एक को चुनने का अधिकार। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा दोस्तों, जी हाँ अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, देखते हैं हमारा क्या हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा कि अकबर द्वारा बनवाए उपासना भवन का क्या नाम था? दीवाने खास, दीवाने आम या इबादत खाना या फिर बुलंद दरवाजा। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये भी क्वेश्चन। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, इबादत खाना हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला प्रश्न 109 नंबर हो जाएगा, अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श कहाँ करता था?
जो अकबर था वो अपना धर्म से संबंधित जो विचार विमर्श था वो कहाँ पर करता था? जोधाबाई महल में, पंचमहल में, इबादत खाना में या बुलंद दरवाजा में? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, अभी मैंने आपको बताया था इबादत खाना ऊपर बनवाया था इसने, ठीक है। ऑप्शन नंबर किसके साइड चला जाएगा? सी के साइड चला जाएगा, इबादत खाना। आगे बात करते हैं प्रश्न की। 110 नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नांकित में से किस स्थान पर अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया? सिकंदरा, आगरा, दिल्ली या फतेहपुर सीकरी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इबादत खाना का निर्माण कहाँ पर करवाया था या किस स्थान पर करवाया था? Right answer Fatehpur Sikri, Fatehpur Sikri option number D हो जाएगा, ठीक है। और यहीं पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि जो फतेहपुर सीकरी का जो फतेहपुर सीकरी वाला जो है ना किला, वो भी इसी ने बनवाया था और सबसे अच्छा अब तक का किला इसने बनवाया था। और जो आगरा किला, जो आगरा फोर्ट है, उसको भी इसी ने बनवाया था। किसने? अकबर ने। चलिए आगे बात करते हैं, अभी हो सकता है क्वेश्चन ये आए भी। 111 नंबर कह रहा है कि फतेहपुर सीकरी का इबादत खाना क्या था? तो वह भवन जिसमें विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ अकबर चर्चा करता था, राज परिवार के इस, राज परिवार के इस्तेमाल के लिए मस्जिद, और अकबर का निजी प्रार्थना कक्ष यह या फिर वह कमरा जिसमें विभिन्न धर्म वाले कुलीन जन धार्मिक बातों के विचारार्थ जमा होते थे। ये हैं आपके चार ऑप्शन, कौन सा राइट हो जाएगा? तो दोस्तों जितने भी साथी हमारे यहाँ पर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, वह भवन जिसमें विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ अकबर चर्चा करता था, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? फतेहपुर सीकरी का इबादत खाना जो था, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसका तो आंसर आपको दिखे, कोई दिक्कत नहीं। इबादत खाना किस वर्ष में बंद किया गया था? 1580 में, 1579, 1582 या 1583 में? जल्दी से बताएंगे तो सभी साथियों का हालांकि आंसर जो है वो दिख गया है, कोई दिक्कत नहीं है। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है ना। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पंद्रह सौ उन्यासी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। आगे बात करते हैं प्रश्न की 113 नंबर, आईने अकबरी पुस्तक का लेखक, जो आईने अकबरी था उस पुस्तक का जो लेखक था वो कौन था? अकबर था, अबुल फजल था, फिरदौसी था, जहांगीर था। तो इसका थोड़ा सा आपको टाइम दिया जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, टाइम दिया जा रहा है। देखते हैं कितने साथियों का यहाँ पर सही आंसर आता है। चलिए भाई, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड, बहुत साथियों का राइट आंसर है, ठीक है ना, बहुत से साथियों का राइट आंसर है। तो दोस्तों यहाँ पर बात किसकी हो रही है? अबुल फजल की, यानी आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन थे? अबुल फजल थे, ठीक है, आईने अकबरी के। आगे बात करते हैं 114 नंबर, अकबरनामा किसने लिखा था? अबुल फजल, फैजी, अब्दुल रहीम या अब्दुल कादिर? जल्दी से बताना है। अकबरनामा, अकबरनामा नामक पुस्तक जो थी वो किसने लिखा था उसको? तो उस, किसने लिखा था दोस्तों? उसने लिखा था अबुल फजल ने, अबुल फजल ने ही इसको लिखा था।
आगे बात करते हैं प्रश्न की 115 नंबर, अबुल फजल की हत्या किसने की थी? वीर सिंह देव ने, मान सिंह ने, मुबारक खान ने या राजा राम ने? तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वीर सिंह देव ने अबुल फजल की क्या की थी? हत्या की थी। आगे बात करते हैं 116 नंबर की, अबुल फजल किस सूफी संत के पुत्र थे? शेख मुबारक, हजरत ख्वाजा या नसीरुद्दीन चिराग या बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? शेख मुबारक के क्या थे? सूफी संत के ये पुत्र थे। किसके? शेख मुबारक सूफी संत के। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? अकबरनामा के तीसरे खंड को आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है। आईने अकबरी अबुल फजल की कृति है। अबुल फजल और फिरदौसी दोनों सॉरी फैजी दोनों क्या थे? भाई थे, या फैजी मुगल काल के प्रसिद्ध इतिहासकार थे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, फैजी मुगल काल मुगल काल के प्रसिद्ध इतिहासकार थे। ठीक है, आगे बात करते हैं 118 नंबर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से कौन अकबर के नवरत्नों में शामिल नहीं था? टोडरमल, बीरबल, मानसिंह, बदायूनी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बदायूनी हो जाएगा, क्योंकि टोडरमल, बीरबल, मानसिंह ये शामिल थे और बदायूनी जो थे वो शामिल नहीं थे। आगे 119 नंबर क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अकबर के दरबार के नवरत्नों में एक ही परिवार का नहीं था? फैजी, शेख मुबारक, अब्दुल रहीम खान खाना या फिर अबुल फजल आलमी सॉरी अल्लामी। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option number C Abdul Rahim Khan Khana. ये क्या थे? एक परिवार के नहीं थे। आगे बात करते हैं 120 नंबर की, अकबर के समकालीन किस मुगल इतिहासकार ने अकबर को इस्लाम का दुश्मन बताते हुए आरोपों की सूची तैयार की थी? निज़ामतुल्लाह, नियामतुल्लाह बदायूनी, अब्बास खौज खान सरवनी या फिर निज़ामुद्दीन अहमद। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बदायूनी, ऑप्शन नंबर बी के साइड चला जाएगा। आगे बात करते हैं 121 नंबर क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने यह आज्ञा दी थी कि आदमी को एक ही स्त्री से विवाह करना चाहिए और वह तभी दूसरा विवाह कर सकता है जब उसकी पत्नी बंध्या हो? बंध्या I don't know क्या है। शेरशाह, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर या बहादुर शाह। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? अकबर हो जाएगा हमारा राइट आंसर। किसने कहा था? अकबर ने ही कहा था। आगे बात करते हैं 122 नंबर की, निम्नलिखित में से किसने फतेहपुर सीकरी के पंचमहल का निर्माण करवाया था? फतेहपुर सीकरी की पंचमहल का निर्माण करवाया था, किसकी बात हो रही है? अकबर की। ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा। आगे बात करते हैं प्रश्न की 123 नंबर, अकबर के अकबर ने पंचमहल का निर्माण जो सभी जो खंभों के लिए विख्यात है कहाँ था? लाहौर में, फतेहपुर सीकरी में, आगरा में या सिकंदरा में? राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि किस जो ये था क्या कहते हैं पंचमहल जो था वो कहाँ पर बना था? फतेहपुर सीकरी में। किसने बना था? अकबर ने बनवाया था। और पंचमहल जो था खंभों के लिए विख्यात था वो कहाँ था? वो कहाँ था दोस्तों? फतेहपुर सीकरी में था। आगे बात करते हैं, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? पंचमहल, दीवाने खास, जोधाबाई का महल या बुलंद दरवाजा? राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? पंचमहल हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर एक के साइड चला जाएगा। आगे बात करते हैं 125 नंबर। जी हाँ, 125 नंबर के अकबर द्वारा बनवाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती हैं आगरा के किले में, लाहौर के किले में, इस्लामाबाद सॉरी इलाहाबाद के किले में या फिर फतेहपुर सीकरी में। तो दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फतेहपुर सीकरी। और फतेहपुर सीकरी का आप लोग किनारे आप लोग इस जो पिक्चर है वो भी आप लोग देख रहे होंगे, फतेहपुर सीकरी का ये ठीक है है। आगे बात करते हैं प्रश्न की कि आगे बात करते हैं प्रश्न की दोस्तों कि आगरा किले का निर्माण ने करवाया था, किसने करवाया था? शाहजहां ने, अकबर ने, जहांगीर ने या बाबर ने? बात किसकी हो रही है? अकबर की हो रही है। तो किसने बनवाया था दोस्तों? अकबर ने ही निर्माण करवाया था आगरा किले का। और आगरा किला आप देख सकते हो, ये कुछ आगरा किला है। क्या है? आगरा किला ये कुछ है। आगे बात करते हैं प्रश्न की 27 नंबर, किस मुगल बादशाह की संतानों का जन्म शाही हरम के बजाय सूफी संत की खानकाह में हुआ था? अकबर, हुमायूं, शाहजहां या औरंगजेब? तो राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा अकबर हो जाएगा। ठीक है, अकबर हो जाएगा। अगला प्रश्न हो जाएगा कि इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा था, शाहजहां था, अकबर था, औरंगजेब था या बहादुर शाह था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा ये आपका यूपी टेट में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, काफ़ी बार पूछा गया है। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, अकबर। आगे बात करते हैं प्रश्न की एक सौ उनतीस नंबर की, लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का भारत का निम्नलिखित में से कौन बादशाह था? अकबर था, जहांगीर था, शाहजहां था या औरंगजेब था? तो कौन था? वो था दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अकबर था, क्योंकि बात यहाँ पर अकबर की हो रही है। आगे बात करते हैं 130 नंबर, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति था, राल्फ फिच था, सर थॉमस रो था, जॉन हॉकिंस था या पीटर मंडी था? राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, रॉल्फ फिंच हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला प्रश्न हमारा 131 नंबर कहता है कि अकबर के शासनकाल में भारत आने वाली आने वाला यात्री कौन था? मानडेस, मानडेल्सलो था, गोल्डी था या मैनरिक था या मनुची था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मान डेल्सलो, डेल्सलो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आगे बात करते हैं 132 नंबर। यहाँ पर कुछ आपको अलग टाइप का क्वेश्चन दिख रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि दोस्तों कि अकबर के शासन काल की निम्नलिखित घटनाओं को पढ़े और घटनाओं का सही कालानुक्रम नीचे दिए गए कूटों से पता करें। प्रांतों का गठन या घोड़ों को दागना या मनसबदारी व्यवस्था का प्रचलन या जजिया की समाप्ति। राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपको कूट दिया गया है तो क्या हो जाएगा दोस्तों? कूट हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ठीक है ना। पहला हो जाएगा फोर्थ जजिया की समाप्ति, घोड़ों को दागना, फिर उसके बाद आया प्रांतों का गठन, फिर लास्ट में आया मनसबदारी व्यवस्था का प्रचलन, ठीक है। आगे बात करते हैं प्रश्न की 133 नंबर। ये इसी तरह का क्वेश्चन है कि अकबर से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को पढ़े और नीचे दिए गए कूट घटनाओं को सही कालानुक्रम से पता करें। उज्बेक विद्रोह, दाग व्यवस्था का प्रारंभ या कश्मीर विजय। राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर कूट जो हमारा बन रहा है वो ऑप्शन नंबर बी वाला कोड बन रहा है। कैसे बनना है? सबसे पहले यहाँ पर हुआ था फर्स्ट उज्बेक विद्रोह हुआ था, उसके बाद दाग व्यवस्था का प्रारंभ हुआ, उसके बाद यहाँ पर कश्मीर विजय भी हुई, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ पर भी कूट दिया गया है कि अकबर के शासन काल में निम्नलिखित घटनाओं को तिथि क्रमानुसार व्यवस्थित करें। जजिया की समाप्ति, इबादत खाना का निर्माण या मजहर पर हस्ताक्षर या दीन ए इलाही की व्यवस्था सॉरी स्थापना, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों कूट जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। एक दो तीन चार सीरियल से हो जाएंगे, पहले जजिया की समाप्ति, फिर इबादत खाना का निर्माण, फिर मजहब के हस्ताक्षर, फिर दीन ए इलाही की स्थापना, ठीक है। आगे बात करते हैं प्रश्न की 35 नंबर। क्या कह रहा, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अकबर द्वारा अपनाया गया सुधार उपाय नहीं है? दाग, मनसबदारी प्रणाली, इक्ता प्रणाली या जब्ती। जब्ती I don't know क्या होता है जब्ती, बट बात करते हैं यहाँ पर राइट आंसर जो इक्ता प्रणाली हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ठीक है। आगे बात करते हैं 136 नंबर, अकबर के विरुद्ध जौनपुर से फतवा जारी करने वाला उलेमा का सदस्य कौन था? मिर्जा था, हाकिम था, मुल्ला मोहम्मद यजदी था या अब्दुल नबी था या अब्दुल्लाह सुल्तानपुरी था? राइट आंसर बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सही, option number B Mulla Muhammad Yazdi, option number B. आगे बात करते हैं प्रश्न की, निम्नलिखित में से कौन मुगल काल की एकमात्र एकमात्र महिला प्रधानमंत्री थी? कोकी अंगना, सुल्ताना बेगम या माहम अनगा या जोजी अनगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा साथियों? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, महम अनगा। ठीक है, अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा 138 नंबर कि किस चिश्ती संत के दरगाह पर अकबर दर्शन हेतु अधिक जाता था? शेख निजामुद्दीन चिराग देहलवी या मोइनुद्दीन चिश्ती या कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी या शेख फरीद संज ए शकर। चलिए दोस्तों जल्दी से बताइए ऑप्शन नंबर बी। जितने भी साथी option number Moinuddin Chishti option number B के साइड जा रहे हैं उन सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं एक सौ उनतालीस नंबर, प्रयाग नगर को अल्लाहाबाद अल्लाह का नगर नाम किसने दिया? औरंगजेब ने, अकबर ने, शाहजहां ने या बहादुर शाह जफर ने? बात किसकी हो रही है? बात किसकी हो रही है? अकबर की हो रही है, तो अकबर ही हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न हो जाएगा, ये पीडीएफ आपको साथियों टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दी जाएगी, सभी साथी इसको डाउनलोड भी कर लेंगे। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस ग्रह से स्थापित किए थे वह था बुंदेलों से, कछवाहों से, राठौरों से या फिर सिसोदियों से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, कछवाहों से इन्होंने प्राप्त किए थे। आगे बात करते हैं एक सौ इकतालीस नंबर, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर निर्माण हेतु भूमि अनुदान में दी? भूमि अनुदान में इसने दी थी शाहजहां ने, औरंगजेब ने, जहांगीर ने, अकबर ने। तो बात दोस्तों हो रही अकबर की, तो अकबर ने ही मंदिर निर्माण हेतु जो भूमि थी इसने अनुदान में दी थी। आगे बात करते हैं प्रश्न की कि किस सिख गुरु को अकबर ने 500 बीघा जमीन दी थी? रामदास को, अर्जुन देव को, हर राय को या तेग बहादुर को? 500 बीघा जमीन की बात हो रही है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए रामदास को इन्होंने दिया था। किसने दिया था? सिख गुरु जो थे रामदास, इनको अकबर ने 500 बीघा जमीन दी थी। आगे बात करते हैं 143 नंबर, निम्नलिखित बादशाहों में से किसको एक प्रबुद्ध निरंकुश कहा जाता है? हुमायूं को, बाबर को, अकबर को या औरंगजेब को? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर किसके साइड चला जाएगा? सी के साइड चला जाएगा, अकबर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं प्रश्न की कि पंद्रह सौ पचासी छियासी में केवल जिस राजपूत को 5000 का मनसब प्राप्त था वह था राजा जय सिंह बीकानेर का, राजा भगवंत दास का, राजा मान सिंह का या राय सुरजन हाड़ा का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राजा भगवंत दास का, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है 145 नंबर, क्या कह रहा है साथियों? निम्नलिखित भारतीय शासकों में से अकबर के समकालीन कौन था या थी? रानी दुर्गावती, अहिल्याबाई, मार्तंड वर्मा या राजा सवाई जय सिंह। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी साथी बता देंगे बिल्कुल सही। जितने भी भाई साथी हमारे आंसर दे रहे हैं, जितने भी हमारे साथी आंसर दे रहे हैं, थी इसमें थी कौन थी? रानी दुर्गावती थी, ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा निम्नलिखित, सॉरी आंसर दिया, निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासक अशिक्षित था? शाहजहां, औरंगजेब, अकबर या जहांगीर? कौन इसमें अशिक्षित था? ठीक है, कौन था? तो बात किसकी हो रही है? अकबर की हो रही है, तो अकबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासक अशिक्षित था? तो अकबर। अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा कूट, यहाँ पर कुछ प्रकार से कूट ही दिया गया है। अकबर का शासन जाना जाता है क्षेत्रों को जीतने के लिए, अपनी प्रशासनिक व्यवस्था के लिए, न्यायिक प्रशासन के लिए या उसकी धार्मिक कट्टरता के लिए। नीचे दिए गए कूटों को उत्तर सही से चुनना है आप सभी को। ठीक है, तो राइट आंसर हमारा इसमें हो जाएगा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, मतलब क्षेत्रों को जीतने के लिए, अपनी प्रशासनिक व्यवस्था के लिए, न्यायिक प्रशासन के लिए और यहाँ पर जो उसकी धार्मिक कट्टरता के लिए बिल्कुल भी नहीं था। ठीक है, आगे बात करते हैं प्रश्न की। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा यहाँ पर कि निम्नलिखित तथ्यों में से कौन सा तथ्य ऐसा है जो अकबर को राष्ट्रीय सम्राट सिद्ध करने में सहायक नहीं है? कि मतलब वो सिद्ध नहीं करता है कि जो अकबर था वह राष्ट्रीय सम्राट था। पहला हो जाएगा अकबर ने इस्लाम धर्म को त्याग दिया, प्रशासकीय एकता और कानूनों की एक रूपता, अकबर द्वारा सांस्कृतिक एकता का प्रयत्न, अकबर की धार्मिक नीति। राइट आंसर साथियों हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अकबर ने इस्लाम धर्म को त्याग दिया। चलिए आगे बात करते हैं एक सौ उनचास नंबर, कह रहा है कि अकबर ने अपनी राजधानी आगरा से फतेहपुर सीकरी कब स्थानांतरित की थी? इन्होंने अपनी राजधानी जो थी वो आगरा से फतेहपुर को स्थानांतरित कर दिया था। कब किया था? तो इन्होंने किया था पंद्रह सौ इकहत्तर में, फिफ्टीन सेवेंटी वन ईस्वी में इन्होंने किया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न हो सकता हो आज का। पंद्रह सौ पचासी में अकबर ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की थी? पंद्रह सौ पचासी में लाहौर, काबुल, फतेहपुर सीकरी या मुल्तान। ठीक है, तो कहाँ इन्होंने की थी? लाहौर की थी इन्होंने। ठीक है, अपनी राजधानी जो थी पहले इन्होंने जो राजधानी स्थानांतरित की ऑप्शन नंबर बी मतलब पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में कहाँ से कहाँ को की थी? आगरा से फतेहपुर को स्थानांतरित की थी। उसके बाद इन्होंने फतेहपुर से कहाँ स्थानांतरित की थी? लाहौर को। ठीक है, उसके बाद एक सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अकबर ने कहाँ ईसाइयों को गिरजा घर बनवाने की अनुमति प्रदान की? आगरा एवं लाहौर, आगरा एवं फतेहपुर सीकरी, सिकंदरा एवं फतेहपुर सीकरी या आगरा एवं सिकंदरा। राइट आंसर साथियों कह रहा है ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आगरा एवं लाहौर। आगे बात करते हैं प्रश्न की, कह रहा है एक सौ बावन नंबर, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में किस बादशाह को उसकी मृत्यु के बाद आधिकारिक तौर पर आर्श आशियानी स्वर्ग में रहने वाला कहा गया है? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या औरंगजेब। राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अकबर हो जाएगा हमारा राइट आंसर। ठीक है, आगे बात करते हैं एक सौ तिरपन नंबर की, किसने अकबर को जिल्ला ए इलाही खुदा की परछाई एवं फर ए इज्दी खुद खुदा से निकलने वाली रोशनी कहा है? अबू फजल फजी ने, अब्दुल रहीम खाने खान ने या अब्दुल कादिर बदायूनी ने? तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। किसने कहा था? अब्दुल फजल ने। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर भी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा एक सौ चौवन नंबर कह रहा है कि किस जाट नेता ने बादशाह के मकबरे को हानि पहुंचाई तथा अकबर की कब्र को खोदकर उनकी हड्डियों को जला दिया? किस जाट नेता ने बादशाह के मकबरे को हानि पहुंचाई तथा अकबर की कब्र को खोदा उसने और उसकी हड्डियों को जला दिया? राजा राम ने, मान सिंह ने, बाज बहादुर ने या वीर सिंह ने? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजा राम हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न हो जाएगा, यहाँ पर प्रश्न तो बढ़ते ही जा रहे हैं। अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी में किस कारण हुई थी? निमोनिया, अतिसार जिसे डायरिया कहते हैं, मलेरिया या फिर कालाजार। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, इसको डायरिया हो गया था। उसको किसको? ठीक है, अकबर को क्या हो गया? अतिसार, डायरिया हो गया था। अगला प्रश्न हमारा हो जाएगा कि अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? सिकंदरा, आगरा, फतेहपुर सीकरी या इलाहाबाद? अकबर का मकबरा जो है दोस्तों वो कहाँ पर स्थित है? सिकंदरा में स्थित है। ठीक है, कहाँ स्थित है? सिकंदरा में। तो दोस्तों ये थे आप सभी के very very most important question है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so. जय हिंद, जय भारत, वंदे।